बिहार SSC सचिवालय सहायक की तैयारी करने वाले सभी छात्रों के लिए गुड न्यूज़ है। चलिए एक नया खुशखबरी देख लीजिए, एक समस्या का तो समाधान हो गया है और अभी भी एक प्रॉब्लम बाकी है, तो उसका कैसे समाधान होगा उसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर, और आप लोग ये भी जानना चाह रहे होंगे कि परीक्षा कब ली जाएगी और टोटल फॉर्म अभी कितना फिलअप हुआ है इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे और परीक्षा कब ली जाएगी। तो चलिए यहाँ पर नोटिस बोर्ड पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखिएगा तो आज की डेट में 14 मई 2022 को एक नोटिस जारी किया गया। यह जो संबंधित है तृतीय स्नातक स्तरीय भर्ती से, विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार बाईस। तो चलिए सबसे पहले इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं। और आप बिहार SSC की संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं तो इसके लिए आप Application से जुड़ सकते हैं। Application का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वहां से आप Application इंस्टॉल करके लॉगिन कर लीजिए और बहुत ही कम प्राइस पर आज के लिए आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, संपूर्ण तैयारी जिसमें आप लोगों को करवाएंगे। तो यहाँ पर आप नोटिस में देखिएगा तो आवश्यक सूचना है, और यह जो नोटिस है आज ही के डेट का 14 मई 2022 के डेट का नोटिस है और संबंधित है विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार बाईस तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने की तिथि 14 अप्रैल से 17 मई तक एवं परीक्षा शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि 15 मई तक निर्धारित की गई थी। तो इसका विज्ञापन जो पब्लिश किया गया था 6 अप्रैल को, फिर इसके बाद एक सप्ताह बाद यानी 14 अप्रैल से फॉर्म भराना शुरू हुआ था और last date 17 मई रखा गया था, जिसमें रजिस्ट्रेशन का डेट था और पेमेंट करने का डेट 15 मई तक। अब यहाँ पर छात्रों के साथ समस्या ये आ रही थी कि बिहार SSC की ओर से जो फॉर्म भरवाते समय जो मांगा जा रहा है आवासीय प्रमाण पत्र मांगा जा रहा है, साथ में कास्ट सर्टिफिकेट ये सब चीज़ें मांगा जा रहा है और इसमें बनने में अभी समय लग रहा है, 10 वर्किंग डेज का टाइम लगता है आवासीय प्रमाण पत्र में और एनसीएल में 21 वर्किंग डेज का टाइम है। ये वर्किंग डेज है, लेकिन आप डेज काउंट कीजिएगा तो लगभग एक महीने का समय लग जाता है। इसमें छुट्टी काउंट नहीं होता है, संडे काउंट नहीं होता है, तो इस कारण से बहुत सारे छात्र फॉर्म नहीं भर पा रहे थे। अब यहाँ पर डेट बढ़ गया है तो अब जो भी छात्र फॉर्म भरने से दिक्कत हो रहा था अब सभी फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। अब आप फॉर्म भरने में किसी को भी कोई भी समस्या नहीं होगी। दूसरा रीज़न ये था कि जाति प्रमाण पत्र बनाने के लिए आरटीपीएस का जो वेबसाइट है सही तरीके से काम नहीं कर रहा था। पिछले 3 से 4 दिनों से तो वेबसाइट ओपन ही नहीं हो रहा था, अब जाकर ओपन हो रहा है और बहुत स्लो है, तो इस कारण से समस्या आ रही थी। तो अब सभी कैंडिडेट यहाँ पर 15 दिनों के लिए डेट बढ़ गया है, तो अगर यहाँ पर फॉर्म अगर आप अप्लाई किए हैं जाति प्रमाण पत्र या फिर एनसीएल आवासीय प्रमाण पत्र के लिए, तो अगर 10 दिन का टाइम आया है तो आपके लिए बेस्ट यही रहेगा कि क्योंकि अब बिहार SSC की ओर से डेट नहीं भी बढ़ाया जा सकता है। अब यहाँ पर ऑलरेडी 15 दिन का डेट बढ़ाया गया है, तो अब कम चांस लग रहा है कि डेट बढ़ाया जाएगा, तो इसलिए आप जल्द से जल्द एनसीएल जो भी आपका प्रमाण पत्र पेंडिंग है सभी को आप जा कर के ऑफलाइन ब्लॉक से जल्द से जल्द वहाँ से रिक्वेस्ट करके बनवा लीजिए। ऑनलाइन में होगा यही कि जो डेट दिया गया उस अकॉर्डिंग बनेगा, last date तक जो भी आपको आवेदन पर डेट है, अगर डेट दिया हुआ है तीस मई तक, तो तीस मई से पहले बनेगा। तो आप ब्लॉक से मिल करके वहाँ पर जल्द से जल्द बनवा लीजिए। यहाँ पर देखिएगा तो अभ्यर्थियों के व्यापक हित को देखते हुए परीक्षा शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि तीस मई तक एवं ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने की अंतिम तिथि एक जून 2022 तक विस्तारित की जाती है। तो अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि आवेदन समर्पित करने की विस्तारित अवधि के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन समर्पित करना सुनिश्चित करेंगे। और यहाँ पर डेट है, तो अगर आप अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो रजिस्ट्रेशन जरूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आप देखिएगा तो रजिस्ट्रेशन के बारे में जिक्र नहीं है। वैसे रजिस्ट्रेशन का भी डेट बढ़ाया ही जाएगा, तो इसलिए आप जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, जिससे आपको कोई भी बाद में प्रॉब्लम ना हो। और ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने की अंतिम तिथि एक जून कर दिया गया, बाकी पेमेंट करने का डेट तीस मई तक कर दिया है। एक और यहाँ पर आप लोगों का डाउट ये हुआ कि अभी तक ऑफिशियल जो यहाँ पर फॉर्म भरने का जो लिंक है इस पर अभी तक डेट में क्यों नहीं करेक्शन किया गया है, तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा तो दूसरे नंबर पर है, यहाँ पर विज्ञापन है और फॉर्म भरने का लिंक दिया हुआ है सचिवालय सहायक। तो यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट डेट में देखिएगा तो चौदह अप्रैल से फॉर्म भराना शुरू है। Closing date online registration and payment पंद्रह मई, तो ये पहले से ही है, इसमें यहाँ पर अभी सुधार नहीं किया गया है। तो देखिएगा ये जो काम होता है ये टेक्निकल टीम का काम होता है, टेक्निकल टीम की ओर से जल्दी इसमें एडिट कर दिया जाएगा। और ये डेट जो है सत्रह मई, इसे बढ़ा करके एक जून और फिर यहाँ पर पंद्रह मई का जो डेट है इसे बढ़ाकर तीस मई कर दिया जाएगा। रजिस्ट्रेशन अगर आप नहीं किए तो ज़रूर रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, जिससे आपको बाद में कोई भी समस्या ना हो। रजिस्ट्रेशन करते समय ज़्यादा कुछ यहाँ पर नहीं मांगा जाता है। आप जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपका नाम, date of birth, basic details, category और आप मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सब चीज़ें फिलअप कीजिएगा। इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन आप ज़रूर कर लीजिए। और आप ये जानना चाह रहे होंगे कि टोटल अभी कितना फॉर्म फिलअप हुआ है, आप देखिएगा तो यहाँ पर बहुत ही नॉर्मल यहाँ पर जानकारी मांगा जा रहा है। सेवन नेक्स्ट कीजिएगा, इसके बाद रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। तो अभी तक टोटल यहाँ पर फॉर्म जो फिलअप हुआ लगभग दस लाख कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर दिए हैं। अब यहाँ पर डेट बढ़ा दिया गया है, तो अब कम से कम यहाँ पर ढाई से तीन लाख और कैंडिडेट फॉर्म फिलअप करेंगे, यानी तेरह से लगभग चौदह लाख कैंडिडेट टोटल फॉर्म भरने वाले हैं। मिनिमम यहाँ पर तेरह लाख फॉर्म फिलअप होगा ही, अब डेट बढ़ गया है इस कारण से। और यहाँ पर एक और समस्या जो है एडिट का, यहाँ पर समस्या जो भी छात्र फॉर्म फिलअप कर दिए हैं तो देखिएगा तो जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, बहुत सारी चीज़ों का डिटेल्स मांगा जा रहा है। इस कारण से यहाँ पर फॉर्म भरते समय कुछ ना कुछ दिक्कत हो जा रहा है और कुछ ना कुछ यहाँ पर मिस्टेक हो जा रहा है। तो इसमें यहाँ पर एडिट का भी ऑप्शन आएगा, इसको लेकर आप निश्चिंत रहिए। बिहार SSC की ओर से छात्र हित को देखते हुए एडिट का भी ऑप्शन दिया जाएगा। एडिट का ऑप्शन अभी नहीं दिया जाएगा, जब फॉर्म भरने का तिथि कंप्लीट हो जाएगा तो इसके बाद एक सप्ताह में एडिट का भी ऑप्शन दिया जाएगा और एडिट के लिए भी एक सप्ताह का टाइम दिया जाएगा और आप जो भी यहाँ पर फॉर्म भरते इसमें मिस्टेक हो गया उसमें सुधार कर पाइएगा। तो यहाँ पर आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए, जो भी आपकी समस्या है सभी को सुना जाएगा और अच्छे तरीके से उसका समाधान किया जाएगा। बस आप अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए और तैयारी के लिए आपके पास अब बहुत समय नहीं बचा है, लगभग 100 दिन का समय बचा हुआ है। परीक्षा सितंबर में ले ली जाएगी। अगर बहुत अधिक लेट होता है तब यहाँ पर अक्टूबर में जाएगा, नहीं तो सितंबर में ही परीक्षा ले ली जाएगी और लगभग तेरह लाख कैंडिडेट एग्जाम देंगे, तेरह लाख टोटल फॉर्म फिलअप होने वाला है। अगर आप अच्छे तरीके से तैयारी कीजिएगा तभी सिलेक्शन होगा। तो आप सभी Application से जुड़ जाइए और बहुत ही कम प्राइस पर आप फटाफट कोर्स ज्वाइन करके संपूर्ण तैयारी कर सकते हैं। इसमें आप लोगों को मैथ रीजनिंग, जीके, साइंस पूरी विषय की तैयारी करवाएंगे। आप सभी Application से जुड़ जाइए। यहाँ से आपको ये भी चीज़ें पता चल गया कि टोटल फॉर्म कितना फिलअप हुआ है, परीक्षा कब ली जाएगी, और अभी जो यहाँ पर आपको फॉर्म भरते इसमें कुछ भी मिस्टेक हो गया तो इसमें करेक्शन का भी मौका बिल्कुल दिया जाएगा। इसको लेकर भी आप निश्चिंत रहिए। बस आपको अच्छे तरीके से तैयारी करना है, तैयारी कीजिएगा तभी सिलेक्शन हो पाएगा। रिजल्ट आप देखिएगा तो बहुत ही इसमें कम दिया जाता है। वैकेंसी का मात्र पाँच गुना, इक्कीस सौ सतासी का पाँच गुना ही अभ्यर्थी को मेंस के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। इसके बाद फिर से मेंस एग्जाम होगा और मेरिट मेंस एग्जाम में मार्क्स के आधार पर बनेगा। तो तेरह लाख में से मात्र बारह हज़ार कैंडिडेट का मेंस के लिए रिजल्ट आने वाला है। दरोगा की तरह नहीं है कि बीस गुना रिजल्ट दिया जाता है, बस पाँच गुना रिजल्ट दिया जाएगा। तो इसलिए आपको अच्छे तरीके से तैयारी करना है। सबसे अधिक जो कंपटीशन अभी पीटी एग्जाम में ही, अगर आप पीटी पास कर लेते हैं तो मेंस में आपका बहुत ज़्यादा चांस रहेगा कि सिलेक्शन हो जाएगा। और मैथ रीजनिंग है तो मैथ रीजनिंग पर आपको सबसे अधिक ध्यान देना है, क्योंकि मैथ रीजनिंग से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा पचहत्तर क्वेश्चन, और इस पचहत्तर में से आपका मिनिमम सत्तर सही हो जाता है तो बहुत ज़्यादा चांस है कि आपका रिजल्ट हो जाएगा। अगर जीके और साइंस में फिफ्टी परसेंट भी अगर आपकी तैयारी है फिर भी आपका आसानी से मेरिट बन जाएगा।